ओम शांती, 11 नमंबर 1989 अव्यक्त बाप दादा मदुबन, शीर्षक दिव्यता संगम योगी ब्रामणों का श्रिंगार है। आज दिव्य बुद्धी विधाता, दिव्य दृष्टी दाता, अपने दिव्य जनमधारी, दिव्य आत्माओं को देख रहे हैं। बाप दादा ने हर एक बच्चे को दिव्य जीवन अर्थात, दिव्य संकल्प, दिव्य बोल, दिव्य करम करने वाली दिव्यमूर्थियां बनाया है। दिव्यता आप संगम योगी बच्चों का श्रेष्ट श्रिंगार है, एक है साधारनता, दूसरा है दिव्यता। दिव्यता की निशानी आप सभी जानते हो। दिव्य जीवन धारी आत्मा किसी भी आत्मा को अपने दिव्य नैनों द्वारा अर्थात द्रिष्टी द्वारा साधारनता से परे दिव्य अनुभूतियां कराएगी। सामने आने से ही साधारन आत्मा अपनी साधारनता को भूल जाएगी। क्योंकि आजकल के समय अनुसार वर्तमान के साधारन जीवन से मेजोरिटी आत्माय संतुष्ट नहीं है। आगे चल कर ये आवाज सुनेंगे कि ये जीवन कोई जीवन नहीं है, जीवन में कुछ नवीनता चाहिए, अलोकिकता, दिव्यता, जीवन का विशेश आधार है, ये अनभव करेंगे, कुछ चाहिए, कुछ चाहिए, इस चाहिए की प्यास से चारों और ढूंडेंगे, जैसे स्थूल पानी की प्यास में तडपता हुआ मानव, चारों और पानी की बूंद के लिए तडफता है, ऐसे दिव्यता की प्यासी आत्माएं, चारों और अंचली लेने के लिए तडफती हुई दिखाई देंगी, तड कभी साधारन कभी दिवे जब बाप ने दिवे द्रिष्टी दिवे बुद्धी का वर्दान दे दिया तो दिवे बुद्धी में साधारन बाते आ नहीं सकती दिवे जनमधारी ब्रामण तन से साधारन कर्म कर नहीं सकता चाहे देखने में लोगों के लिए साधारन कर्म हो द मारताएं खाना बनाती हैं, देखने में साधारन कर्म हैं, लेकिन इस साधारन कर्म में भी आपका और लोगों से न्यारा अलौकिक दिव्वे कर्म हो. महान अंतर इसलिए सुनाया कि दिवे जनम्धारी ब्रामन तन से साधारन कर्म नहीं करते मन से साधारन संकल्प नहीं कर सकते धन को साधारन रीती से कारे में नहीं लगा सकते क्योंकि तन, मन और धन तीनों के ट्रस्टी हो इसलिए मालिक बाप की श्रीमत के बिना कारे में नहीं लगा सकते हर समय बाप की श्रीमत दिवे कर्म करने की मिलती है इसलिए चेक करो कि सारे दिन में साधारन बोल और कर्म कितना समय रहा और दिवे अलौकिक कितना समय रहा कई बच्चे कहां कहां बहुत भोले बन जाते हैं चेक करते हैं लेकिन भोले पन में समझते हैं सारे दिन में कोई विशेश गलती तो की नहीं बुरा सोचा नहीं, बुरा बोला नहीं लेकिन ये चेक किया कि दिवे वे अलोके करम किया क्योंकि साधारन बोल वा कर्म जमा नहीं होता, ना मिटता है ना बनता है, वर्तमान का दिवे संकल्प वा दिवे बोल और कर्म भविश्य का जमा करता है, जमा का खाता बढ़ता नहीं है, तो जमा करने के हिसाब में भोले बन जाते हैं, खुश रहते हैं कि मैंने वेस्ट नह रहना है वेस्ट नहीं किया लेकिन बेस्ट कितना बनाया कई बार बच्चे कहते हैं मैंने आज किसको दुख नहीं दिया लेकिन सुख भी दिया दुख नहीं दिया इससे वर्तमान अच्छा बनाया लेकिन सुख देने से जमा होता है वह किया वह सिर्फ वर्तमान में ही जमा करते। सिरफ ये नहीं चेक करो कि दुख नहीं दिया लेकिन सुख कितना दिया। जो भी संपर्क में आए मास्टर सुख दाता द्वारा हर कदम में सुख की अनभूती करे। इसको कहा जाता है दिव्वेता वा अलौकिक था। तो चेकिंग भी साधारन से गुईये चेक कितना जमा किया, मन के दिवे संकल्प से कितना जमा किया और धन को श्रीमत प्रमान श्रेश्ट कारे में लगा कर कितना जमा किया। जमा के खाते तरफ विशेश अटेंशन दो क्यूंकि आप विशेश आत्माओं का जमा करने का समय इस छोटे से जर्म के सिवाए सारे कल्प में कोई समय नहीं है और आत्माओं का हिसाब अलग है लेकिन आप श।रेश्ट आत्माओं के लिए अब नहीं तो कब नहीं तो समझा क्या करना है इसमें भूले नहीं बनो पुराने संस्कारों में भूले मत बनो बाप दादा ने रिजल्ट देखी, कितनी बातों की रिजल्ट में जम्मा का खाता बहुत कम है, उसका विस्तार फिर सुनाएंगे, सभी सनेह में सब कुछ भुला करके पहुँच गए हैं, बाप दादा भी बच्चों का सने देख, एक घड़ी के सनेह का रिटर्न अनेक घड़ियों की आना जाना ही पड़ेगा, तो सब बाते सुनते हुए भी सनेह में पहुच गए, ये भी अपना लक समझो, जो इतना भी मिल रहा है, फिर भी जड़ मूर्तियों के दर्शन के समान, खड़े खड़े रात तो नहीं पिताते हो ना, तीन पैर प्रिथ्वी तो सब को मिली है न यहां भी आराम से बैठे हो, जब आगे वृद्धी होगी तो स्वता ही विधी भी परिवर्तन होती रहेगी, लेकिन सदैव ये अनभव करो, कि जो भी मिल रहा है, वे बहुत अच्छा है, क्योंकि वृद्धी तो होनी ही है, और परिवर्तन भी होना ही है, तो सभी को आरा आराम से रहना, खाना मिल रहा है ना, खाना और सोना, दो चीजें ही चाहिए, माताओं को तो बहुत खुशी होती है, क्योंकि बना बनाया भोजन यहां मिलता है, वहां तो बनाओ, भोग लगाओ, फिर खाओ, यहां बना हुआ भोग लगा हुआ भोजन मिलता है, इसलिए म आराम से बना हुआ भोज़न खाया ना? सदैव ऐसे easy रहो, जिसके संसकार easy रहने के होते हैं, उनको हर कारे सहज अनुभव होने के कारण easy रहते हैं, संसकार tight हैं, तो circumstance भी tight हो जाते हैं, संबंद संपर्क वाले भी tight व्यवहार करते हैं, टाइट अर्थात खींचातान में रहने वाले तो सभी ड्रामा के हर द्रिशे को देख देख हरशित रहने वाले होना वा कभी अच्छे बुरे के आकर्शन में आ जाते हो ना अच्छे में ना बुरे में किसी में आकर्शित नहीं होना है सदैव हर्शित रहना है अच्छा सदा हर कदम में दिवेता अनुभव करने वाले और कराने वाले दिवे मूर्थियों को सदा अपने जमा के खाते को बढ़ाने वाले नौलिजफुल आत्माओं को सदा हर समस्या को इजी स्थिती द्वारा इजी पार करने वाले ऐसे समाधार बच्चों को अनेक आत्माओं के जीवन की प्यास को बुझाने वाले मास्टर ग्यान सागर श्रेश्ट आत्माओं को ग्यान सागर बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार और नमस्ते बॉमबे, सांटा कुरुझ पारले ग्रुप बॉमबे निवासी बच्चे सर्व खजानों से संपन हो ना सदा अपने को संपन आत्मा हूँ एसे अनुभव करते हो ना संपन्ता संपन्ता की निशानी है संपन्ता की चेकिंग अपनी संपन्ता से कर सकते हो क्योंकि संपन्ता माना सर्व खजानों से फुल होना जैसे चंद्रमा जब संपन होता है तो संपनता उसकी संपूनता की निशानी होती है इससे और आगे नहीं बढ़ेगा बस इतनी ही संपूनता है जरा भी किनारी कम नहीं होती है संपन होता है तो आप सभी ग्यान, योग, धारना, सेवा सभी में संपन इसी को ही संपूनता कहा जाता है इससे जान सकते हो कि संपूनता के समीप है या दूर है संपन हो अर्थात संपूनता के समीप हो तो सब समीप हो कितने समीप हो 8 तक, 100 तक या 16,000 तक 8 की समीपता फिर 100 की समीपता फिर 16,000 की समीपता कितने समीपता वाले हैं यही चेक करना है अच्छा है, फिर भी दुनिया के कोटों से आप बहुत-बहुत भागेवान हो वहत अड़पने वाले हैं आप समपन आत्माए हो प्राप्ति स्वरूप आत्माएं हो ये खुशी है ना रोज अपने से बात करो कि हमारे सिवाए और कौन खुश रह सकता है तो यही वर्दान सदा सम्रिती में रखना कि समीप है संपन है अभी तो समीप मिलना भी हो गया जैसे स्थूल में समीप अच्छा लगता है वैसे स्थिती में भी सदा समीप अर्थात सदा संपन बनो अच्छा गुजरात पूना ग्रुप सभी द्रिष्टी द्वारा शक्तियों के प्राप्ति की अनभूती करने के अनुभवी हो ना जैसे वानी द्वारा शक्ती की अनभूती करते हो, मुरली सुनते हो तो समझते हो ना शक्ती मिली ऐसे द्रिष्टी द्वारा शक्तियों की प्राप्ती के अनभूती के अभ्यासी बने हो या वानी द्वारा अनभव होता है द्रिष्टी द्वारा कम द्रिष्टी द्वारा शक्ती कैच कर सकते हो क्योंकि कैच करने के अभ्यासी होंगे तो दूसरों को भी अपने दिव्वे द्रिष्टी द्वारा अनुभव करा सकते हैं आगे चल कर वाणी द्वारा सबको परिचे देने का समय भी नहीं होगा और सरकम्स्टांस भी नहीं होंगे तो क्या करेंगे वर्दानी द्रिष्टी द्वारा महादानी द्रिष्टी द्वारा महादान वर्दान देंगे द्रिष्टी द्वारा शांती की शक्ती प्रेम की शक्ती सुखवा अनंद की शक्ती सब प्राप्त होती है जड़ मूर्तियों के आगे जाते हैं तो जड़ मूर्ति बोलती तो नहीं है ना फिर भी भक्त आत्माओं को कुछ ना कुछ प्राप्ति होती है तब तो जाते हैं ना कैसे प्राप्ति होती है उनकी दिव्वेता के वाइब्रेशन से और दिव्वे नैन जाता है क्योंकि मस्तक के द्वारा वाइब्रेशन्स मिलते हैं नैनों द्वारा दिव्वेता की अन्भूती होती है वह तो हैं जड़ मूर्तियां लेकिन किसकी हैं आप चतन्य मूर्तियों की जड़ मूर्तियां हैं ये नशा है कि हम मूर्तियां हैं चतन्य में ये सेवा की है तब जड़ मूर्तियां बनी हैं तो दृष्टी द्वारा शक्ती लेना और दृष्टी द्वारा शक्ती देना ये प्रैक्टिस करो शांती के शक्ती की अनुभूती बहुत श्रेश्ट है जैसे वर्तमन समय साइंस की शक्ती का कितना प्रभाव है हर एक अनुभव करते हैं लेकिन साइंस की शक्ती निकली किस से साइलेंस की शक्ती से न जब साइंस की शक्ती अल्पकाल के लिए प्राप्ति करा रही है तो साइलेंस की शक्ती कितनी प्राप्ति कराएगी तो बाप के दिवे दृष्टी द्वारा स्वयम में शक्ति जमा करो तो फिर जमा किया हुआ समय पर दे सकेंगे अपने ले ही जमा किया और कारे में लगा दिया अर्थात कमाया और खाया जो कमाते हैं और खा करके खतम कर देते हैं उनका कभी जमा नहीं होता और जिसका जमा का खाता नहीं होता उसको समय पर दोखा मिलता है दोखा मिलेगा तो दुख की प्राप्ती होगी ऐसे ही साइलेंस की शक्ती जमा नहीं होगी दृष्टी के महत्व का अनुभव नहीं होगा तो लास्ट समय श्रेष्ट पद प्राप्त करने में दोखा खा लेंगे फिर दुख होगा पश्चाताप होगा इसलिए अभी से बाप की दृष्टी द्वारा प्राप्थ हुई शक्तियों को अनुभव करते जमा करते रहो तो जमा करना आता है जमा होने की निशानी क्या होगी नशा होगा जैसे साहुकार लोगों के चलने बैठने उर्थने में नशा दिखाई देता है और जितना नशा होता उतनी खुशी होती है तो ये है रुहानी नशा इस नशे में रहने से खुशी स्वता होगी खुशी ही जन्म सिद अधिकार है सदा खुशी की जलक से औरों को भी रुहानी जलक दिखाने वाले बनो इसी वर्दान को सदा समरिती में रखना कुछ भी हो जाए खुशी के वर्दान को खोना नहीं समस्या आएगी और जाएगी लेकिन खुशी नहीं जाए क्योंकि खुशी हमारी चीज़ है परिस्तिती माया की है अपनी नहीं है, अपनी चीज़ को खोना नहीं होता है, तो खुशी को खोना नहीं, चाहे ये शरीर भी चला जाए लेकिन खुशी नहीं जाए, खुशी से शरीर भी जाएगा तो बढ़िया मिलेगा, पुराना जाएगा नया मिलेगा, तो गुजरात औ और महराश्ट्र वाले इस महांता में सदा रहना, खुशी में महान बनना, अच्छा, आंधर परदेश करनाटक ग्रूप, इस ड्रामा के अंदर विशेश पार्ट बजाने वाली विशेश आत्माई हैं, ऐसे अनुभव करते हो, जब अपने को विशेश आत्मा समझते हैं, तो बनाने वाला बाप स्वता याद रहता है, याद सहज लगती है, क्योंकि संबंध याद का आधार है, जहां संबंध होता है, वहाँ याद स्वता सहज हो जाती है, जब सर्व संबंध एक बाप से हो गए, तो और कोई रहा ही नहीं, एक बाप सर्व संबंधी है, इस समरेती से सहज योगी बन गए, कभी मुश्किल तो नहीं लगता, जब माया का वार होता है, तब मुश्किल लगता है, माया को सदा के लिए विदाई देने वाले बनो, जब माया को विदाई देंगे, तब बाप की बधाईयां बहुत आगे बढ़ाएंगी, भक्ति मार्ग में कितनी बार मांगा, कि दुआएं दो, ब्लेसिंग दो, लेकिन अभी बाप से ब्लेसिंग लेने का सहज साधन बता दिया है, जितना माया को विदाई देंगे, उतनी ब्लेसिंग स्वता मिलेगी, परमातम दुआएं एक जन्म नहीं, लेकिन अनेक जन्म श्रेष्ट बनाती हैं, सदा ये समरिती में रखना, कि हम हर कदम में बाप की, ब्रामन परिवार की दुआएं लेते, सहज उड़ते चले, ड्रामा में विशेश आत्माएं हो, विशेश कर्म कर, अनेक जन्मों के लिए विशेश पाट बजाने वाले हो, सधारन कर्म नहीं, विशेश कर्म, विशेश संकल्प और विशेश बोल हों, तो आंधर वाले, विशेश सेवा यही करो कि अपने श्रेष्ट कर्म द्वारा अपने श्रेष्ट परिवर्तन द्वारा अनेक आत्माओं को परिवर्तन करो अपने को आइना बनाओ और आपके आइने में बाप दिखाई दे ऐसी विशेश सेवा करो तो यही याद रखना कि मैं दिव्वे आइना हूँ, मुझे आइने द्वारा बाप ही दिखाई दे, समझा? अच्छा, ओम शांती